चलिए ग्यास कॉश्चन नुबर फिफ देखते हैं, अ ड्राइवर अफ अ कार ट्राइवलिंग एड 52 किलोमेटर पर आर यह उसके स्पीड है 52 किलोमेटर पर आर उस पर ड्राइव कर रहा है और उसने सड़नली ब्रेक लगाए और उसके बाद वह यूनिफॉर्म यह होगा कारवन की कंडिशन उसके आप दूसी ड्राइवर तीन किलोमेटर पर आर की स्पीड से चल रहा है ठीक है और उसने ब्रेक लगाए उसने स्लोरी लगाए ब्रेक तो गाड़ी रुकी 10 सेकड़ के बाद तो बस हमें ग्राफ पिपर पर दोनों कारों का स्पीड अगरों कर दो साना है क्योंसी का ब्रेक के बाद जाज़ा distance कमकर पाई ट्रे både फौर्इशन समझ अगई तो वह मं ग्राफ बनाएंगे उसके बाद हम यह भी बताएंगगी कौंसी कंडिशन ने जाडा a डिस्टन्स कवर किया तो म हम ग्राफ बना लेते हैं अमें हैं अगमे पहली कार की kāre1 किंडिशन है, speed is 52 kmp और, कितने मिनट बार दुख रही है, time है, 5 से कनडे, कोई दिक्कत, car2 की कंडिशन है, speed है, 3 kmp और, कितने से कंडे बाद, 10 से कंडे के बाद, हमें बनाना है, speed and time graph, जी कहा है, speed and time graph, अच्छा हूं, km per arc, meter per second में करना होता हो, उसको 5 by 18 से multiply कर दो, 5 by 18 से आप इसको multiply कर दो, जब आप multiply करोगे, इसको solve करोगे, तो आपकी speed बन जाएगी 14.44, यह solve all करने का काम तो आप करी लोगे, तो इसकी speed होगे 14.44 meter per second, similarly इसको भी कर दो, 3 को 5 by 18 से meter per second में convert करने के लिए, तो 5 x 9 कितना होता है, 5 x 9 आपको होता है, 0.83 ms, तो हमने ये दोनों स्पीड है, ms में करती है, अब हम ग्राफ बनाते हैं, ठीक है, नेक्स स्पीच पे, आराम से, चलिए गाइस, तो अब देख लेजे आपके सामने, हमने निकाला था भी प्रिमस्ली स्पीड, 1 of car 1 की 14.44, ट जब 0 speed रही होगी, तो time आपका 5 seconds रहोगा, तो पहला पॉइंट आपको यहाँ आगा, ग्राफ बनाना तो आता है ना आपको, उसके आद ये speed जब आपकी, जब time 0 रहोगा तो speed रही होगी, तो यहाँ दूसा पॉइंट आपका 14.44 यहाँ होगा, तो इसका ग्राफ ये pink वा जब speed 0.82 रही होगी, यानि कि जब speed यहाँ कहीं रही होगी, यहाँ कहीं, तो time रहोगा 0, लेकिन जब speed होगी 0, तो time रहोगा 10, तो देखो, मैं बनाने में दिक्कत आ रही है, क्योंकि आपको, यह समझ गयोंगी, कि यह ऐसे, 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 पूरा 10 तक जाएगा, ठीका, यह हो गया, तो यह हमारे हो गया, blue वाला car 2 का, जब graph बनाओगे तो अच्छे से बनेगा, बस, अब हमें बते चलिए, हमने graph बना लिया, दूसरा question पूछ रहा था, कि कितना travel करेंगे, तो देखो, velocity time जब graph होता है, तो उसके area के, उसके graph के अंडर जो चीज होती है, वो हमें द देती है, displacement, और speed time craft के अंडर की जो चीज होती है, वो हमें देती है, distance, तवस, यही था glitch, तो अब distance हम यहां से निकाल लेंगे, पहले pink वाले का, यह वाला area, पूरा distance देगा हमें, यह पूरा, distance यह जो में green कर रहा हूँ, तो car, कारे का distance निकाल लो, यह का triangle सा बन रहा है, त से यहां तक, यानि 5, into height, height, कितने हैं, 14.44, तो यह distance देगा car 1, similarly car 2 का distance कितना होगा, बता हूँ, वही यह वाला area, यह जो में orange कर रहा हूँ, यह blue के अंदर जितना भी है, मतलब speed time graph में, जो graph के अंदर की चीज होती है, वो distance देती है, और velocity time graph में displacement देती है, तो निकाल लो, इसमें भी एक triangle से है, अगर आप ठीक से देखो, बनाऊगे तो, तो distance जो हो जाएगा, half, base कितना है, यहां से यहां से यहां से, 10, into height, कितनी यहां से, speed कितनी, 0.83, 0.83, तो बस, question solve graph भी बन गया, दोनों के distance भी बता दिया, इसको solve कर लेना, तो ऐसे बनाते हैं graph, इसमें जाएगे, और speed time graph में, जो graph के अंडर का area हम निकाल लेंगे, तो distance पता चल जाएगा, तो speed time graph है, हमने graph के अंडर का area निकाल दिया, क्योंकि यह triangle है, triangle का area निकाल दिया, तो हमें distance पता चल गे, दोनों के, तो यह था, question number 5, इसको solve करके ज़रू बताना, मैंने तो यहां छोड दिया, multiply करके solve करना, चल दिखते है, question number 6,